Hello traders, welcome to Trendline Stocks. और देखिए आज है 18 जुलाई 2020 और आज आए हैं हिंदुस्तान के सबसे बड़े प्राइवेट bank के नतीजे, यानी कि HDFC bank की मैं यहाँ बात करने जा रहा हूं। तो Q1 FY21 के यहाँ पर नतीजे पोस्ट कर दिए गए हैं। वैसे तो HDFC bank के नतीजे हर बार ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन इस बार कुछ खास है क्योंकि कोरोना पैंडेमिक के चलते सबकी नजर है इनके ऊपर कि कैसे रिजल्ट इन्होंने पोस्ट करे हैं, क्या कुछ इनकी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हुई है या फिर क्या इंपैक्ट इनका पड़ा है बैलेंस शीट के ऊपर। और सबसे बड़ी बात ये निकल के आती है कि यहां पर ये एक हैवी वेट शेयर है और निफ्टी bank के ऊपर बहुत ही ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है इस स्टॉक से। तो हमने देखा, देखिए बीते पिछले दिन फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन के दिन यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा मूव देखने को मिला इस स्टॉक में on the basis of this कि यहाँ पर एक्सपेक्टेशन बताई जा रही थी कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ सकते हैं जिस हिसाब से प्रोविजनिंग करी गई थी वहां पर मार्च क्वार्टर में, और यहाँ पर काफी अच्छे इन्होंने नए अकाउंट्स भी ओपन करे थे, तो कासा रेशियो भी देखिए इंक्रीज होने की पूरी पूरी संभावना थी। तो कैसे रिजल्ट्स इनके आए हैं, सीधे आपको रिजल्ट्स के ऊपर लेके चलता हूं और वहां आगे डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे जानने की कि मंडे को दिन यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या कुछ इनके प्राइस टारगेट्स रह सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है stand alone financial results for the quarter ended June 30 2020, यानी कि FY21 के फर्स्ट क्वार्टर का। सारे ही यहाँ पर फिगर्स लैक्स के अंदर दी गई हैं, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके इनको बताऊंगा। तो देखिए पहले पॉइंट से स्टार्ट करते हैं, इंटरेस्ट अर्न, कितना इंटरेस्ट, कितना ब्याज इन्होंने कमाया है उसकी यहाँ पर फिगर दी गई है इस क्वार्टर की तीस हजार तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपए, तीन हजार, तीस हजार तीन सौ सतहत्तर करोड़ इन्होंने ब्याज कमाया है। और पिछले क्वार्टर की अगर बात करें तो वहां पर उनतीस हजार आठ सौ पिचासी करोड़ रुपए ही वहां पर कमाया था। तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पर इंटरेस्ट इन्होंने ज्यादा कमाया है इस बार, और पिछले साल की तुलना में अगर देखें तो दो सत्ताईस हजार तीन सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का यहां पर इंटरेस्ट कमाया था। तो वाई ऑन वाई बेसिस पर भी, क्यू ऑन क्यू बेसिस पर भी यहां पर इंटरेस्ट अर्न ज्यादा है। इंटरेस्ट अर्न मतलब जो इन्होंने लोन दे रखे हैं उसके अगेंस्ट जो ये इंटरेस्ट कमाते हैं, जो इनके पास सरप्लस इनकम है, इन्होंने आरबीआई को पैसा दे रखा है, वहां से जो इनके पास में ब्याज आता है और भी तमाम तरीके के जितने भी इंटरेस्ट इनके पास में आते हैं वो ये कमाई होती है bank की। और यहां पर जून क्वार्टर की वो कमाई पिछले क्वार्टर से और पिछले साल से बहुत ज्यादा निकल के आती है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए फोर्थ इंटरेस्ट एक्सपेंडेड ये है चौदह हजार सात सौ बारह करोड़ रुपए का यहां पर इन्हें इन्होंने इंटरेस्ट पे किया है। अब इंटरेस्ट पे किसको किया है ये भी आप जान लें। देखिए जो भी इनके अकाउंट होल्डर्स हैं वो अपना पैसा अपने अकाउंट में रखते हैं, कुछ लोग एफडी भी करवाते हैं, तो बैंक्स को एफडी के ऊपर भी और डिपॉजिट के ऊपर भी ब्याज देना होता है, वो होता है bank का खर्चा। तो इन्होंने खर्च किए हैं चौदह हजार सात करोड़ रुपए और कमाए हैं तीस हजार तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपए। अगर हम इंटरेस्ट अर्न में से इंटरेस्ट एक्सपेंडेड माइनस कर दें तो उसको हम लोग कहते हैं net interest income, NII. Bank के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है एनआईआई की टर्म, और एनआईआई हमेशा बढ़ती रहनी चाहिए। तो वाई ऑन वाई बेसिस पर ये एनआईआई 18% इंक्रीज हो गई है। वाई ओ वाई की बात मैं कर रहा हूं तो देखिए पिछले साल जून क्वार्टर की अगर बात करें और नेट इंटरेस्ट अर्न जो है इनका, उसमें से अगर इंटरेस्ट एक्सपेंडेड घटा दें, देखिए जो वो अमाउंट निकल के आता है उससे 18% इस बार एनआईआई यहां इनकी इंक्रीज कर गई है। ये अपने आप में एक बहुत ही अच्छी चीज निकल के आती है। उसके बाद चलिए आगे मैं लेके चलता हूं और देखिए प्रोविजनिंग की बात करेंगे। प्रोविजनिंग का बहुत ज्यादा इस वक्त महत्व है क्योंकि कोरोना पैंडेमिक के चलते हर bank अपने प्रोविजनिंग बढ़ा रहा है, क्योंकि उनको ये लग रहा है कि आने वाले टाइम में एनपीएज बढ़ते हुए दिखाई देंगे। तो इन्होंने जो npa किए हैं, npa के लिए जो अमाउंट रखा है वो है आपके सामने मैं आपको बता रहा हूं तीन हजार आठ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए, three thousand eight hundred and ninety one crore rupees इन्होंने प्रोविजंस के लिए रखा है इस क्वार्टर के अंदर। पिछले क्वार्टर में तीन हजार सात सौ चौरासी करोड़ रुपए रखा था और पिछले साल एक साल पहले इसी क्वार्टर में दो हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए ही मात्र रखा था। तो यहां पर बहुत ही ज्यादा तेजी देखने को मिली है। इनको अभी भी ये चीज लग रही है कि यहां पर npa ज्यादा होंगे, इसलिए देखिए पिछले क्वार्टर से भी ज्यादा इन्होंने बेसिकली इस बार किया है प्रोविजनिंग रिजल्ट्स के अंदर। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं। देखिए नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, टैक्स देने के बाद जो नेट प्रॉफिट निकल के आता है वो है इस बार का छह हजार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए, six six five eight crore rupees का इनका जून क्वार्टर का, यानी कि first quarter of fiscal year 21 का यहां पर प्रॉफिट है। अगर उसको मैं पिछले क्वार्टर से तुलना करूं तो देखिए यहां पर स्लाइटली डिक्रीज हुआ है प्रॉफिट, क्योंकि पिछले क्वार्टर में 6,927 करोड़ रुपए का इनको प्रॉफिट था Q4 के अंदर फिस्कल ईयर 1920 में। लेकिन अगर आप पिछले साल की तुलना में इसको देखें वाई ऑन वाई बेसिस पर, तो वहां पर पांच हजार पांच सौ अड़सठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट था, जो कि अब बढ़ के छह हजार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए हो गया है, यानी कि ऑलमोस्ट साढ़े उन्नीस परसेंट की यहां पर तेजी देखी गई है नेट प्रॉफिट के अंदर। और उस कंडीशन में जब कोरोना पैंडेमिक था वहां पर भी bank ने बहुत अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है, ये इस बात की गवाही देता है। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए आगे मैं आपको दिखाता हूं capital adequacy ratio, car ratio जिसको बोलते हैं, 18.9% है। और इनके लिए देखिए जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो है 11% की। तो यहां पर 89.9%, ऑलमोस्ट 9% ये शो करती है कि bank के पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ पैसा भी है, इनको कैपिटल की आने वाले टाइम में कोई खास दिक्कत नहीं होने वाली है। अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे, 12.1 है यहां पर अर्निंग पर शेयर, यानी कि एक शेयर के ऊपर बारह रुपए दस पैसे कंपनी ने कमाए हैं इस क्वार्टर में, जो कि स्लाइटली बहुत हल्की सी गिरावट है पिछले क्वार्टर से। बारह रुपए साठ पैसे था पिछले क्वार्टर में, लेकिन पिछले साल दस रुपए बीस पैसे से ये बढ़ के हो गया है बारह रुपए दस पैसे। तो यहां पर ये मिला जुला असर आपको देखने को मिला है। अब यहां पर आते हैं, देखिए यहां पर बात करते हैं npa की, जिससे हमें पता चलेगा क्या कि एसेट क्वालिटी के अंदर कितना डिटीरियोरेशन हुआ है या फिर कितनी ज्यादा क्वालिटी बढ़ गई है इनकी एसेट्स की। तो परसेंटेज ऑफ ग्रॉस npa पे आपको सीधे लेके चलता हूं। यहां पर 1.36% इनका ग्रॉस npa है इस क्वार्टर का, जो कि पिछले क्वार्टर से अगर हम देखें तो 1.26% था Q4 FY 19-20 में, यानी कि एसेट क्वालिटी हल्की सी यहां डिटीरियोरेट हुई है। आप समझ रहे हैं एसेट क्वालिटी के ऊपर थोड़ा सा फर्क यहां पर पड़ता हुआ दिखाई दिया है bank की। अगर पिछले साल के मुकाबले में कंपेयर करूं तो यहां पर कम हुई है, लेकिन बहुत मामूली सा कम है, 1.40% थी ग्रॉस npa, जो अब घटकर 1.36% रह गई है। अगर इसके अंदर हम प्रोविजनिंग घटा देते हैं, जो हमने प्रोविजनिंग का अमाउंट रखा है बैंक्स ने, तो देखिए परसेंटेज टर्म्स में नेट npa इनका बचता है 0.33% इस क्वार्टर का, जो पिछले क्वार्टर से कम है। पिछले क्वार्टर में 0.36% था और पिछले साल 0.43% था इसी क्वार्टर में। तो यहां पर जो प्रोविजनिंग करी गई उसका साफ इंपैक्ट दिखाई दिया कि नेट npa इन्होंने कर लिए अपने डिक्रीज। ये देखिए बहुत अच्छी बात है आगे आने वाले फ्यूचर के लिए, आगे आने वाले क्वार्टर्स के लिए। तो देखिए ये स्टैंड अलोन रिजल्ट्स हैं इनके जो मैंने आपको यहां बताए। अब मैं आपको सीधे लेके चलता हूं इनके बेसिकली फ्राइडे के बिजनेस के ऊपर कैसा हुआ था। एनएसई की साइट के ऊपर देखेंगे 1103 रुपए के ऊपर यहाँ लास्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखा रहा है, 40 रुपए ऊपर है यहाँ पे, और 3.84% का यहाँ पर दिखा रहा है तेजी। बंद होते होते एक हजार अट्ठानवे रुपए के ऊपर ये क्लोज हुआ था कल। इसका हाई गया था 1104 रुपए, यानी कि जो एलटीपी दिखा रहा है ऑलमोस्ट वहीं पर इसका हाई था। और मैं आपको बता दूं इसकी सिक्योरिटी वॉइस डिलीवरी पोजीशंस तो एक करोड़ बयालीस लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जबकि छप्पन लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर यहां पर हमें डिलीवरी उठा, उठती हुई दिखाई दी है। क्लोज टू 40% यहां पर डिलीवरी क्वांटिटी है, यानी कि देखिए लोगों को बहुत भरोसा था जम के कि यहां पर एक इनका इंक्रीमेंट देखा जाएगा, एक इंक्रीज देखा जाएगा नेट प्रॉफिट के अंदर, रिजल्ट्स मतलब अच्छे आएंगे, जिसकी वजह से यहां पर तेजी दिखाई है, अ, डिलीवरी क्वांटिटी ने। तो मुझे ऐसा लगता है कि कल यहां पर प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आएंगे। कल इन द सेंस मंडे को यहां पर और भी ज्यादा तेजी देखी जा सकती है। चलिए अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं। देखिए मैं आपको चार्ट्स पर लेके आया हूं, यहाँ पर चार्ट्स पे कुछ देखने की कोशिश करेंगे कि कैसा मूव रह सकता है आने वाले मंडे के दिन। और यहाँ मैं आपको बताता हूं, देखिए HDFC bank ने जो यहाँ पर अभी फ्राइडे के दिन तेजी दिखाई है वो बहुत जबरदस्त थी। ये ग्रीन कैंडल जो है ये है देखिए फ्राइडे के दिन की कैंडल, क्योंकि हम वन डे चार्ट पर अभी इसको एनालाइज कर रहे हैं। तो यहाँ पर काफी अच्छा मूव देखने को मिला था। और देखिए rsi की पोजीशन दिखाता हूं आपको, स्टार्टिंग में ही 60 पॉइंट के ऊपर फ्लोट हो रहा है और क्लियर कट यहाँ इंडिकेशन दिख रहा है कि ये बहुत सुपर एक्साइटेड पोजीशन में है और यहां से इस रेड लाइन को छूने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसका मतलब मोमेंटम बहुत हाई है और इस प्राइस को बिल्कुल स्ट्रेंथ मिलेगी मार्केट से और ये अभी और यहां पर बढ़ता हुआ दिखाई देगा।
क्लियर कट की इंडिकेशन यहाँ मिल रहे हैं। वॉल्यूम्स भी काफी अच्छे हैं, एवरेज वॉल्यूम्स के आसपास यहाँ वॉल्यूम्स हैं, तो ये दूसरा संकेत है कि वॉल्यूम्स के अंदर भी कोई डिप नजर नहीं आ रहा, तो यहाँ पर पूरा सपोर्ट मिलने के चांसेस हैं। अगर मार्च के लो से आप देखें, जो मार्च में इसने लो लगाया था अपना साढ़े सात सौ रुपए का, तो वहां से इसने बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई है। बीच में थोड़ी बहुत हर्डल्स आते रहे हैं इस स्टॉक में पिछले तीन महीनों के अंदर, लेकिन अब जब फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स पोस्ट कर दिए हैं जो सबसे ज्यादा मोस्ट अवेटेड थे, और पूरी banking industry actually HDFC bank के ऊपर ये चीज नजरें टिकाए बैठ के काम करती है, देखती है कि क्या कुछ इन ये लोग कर रहे हैं, उसके हिसाब से देखते हुए तो मुझे ऐसा लगता है बैंक निफ्टी के अंदर एक बहुत बड़ी तेजी की संभावना मुझे नजर आती है। यहां पर देखिए, आप देखेंगे 200 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, इसने बड़े आराम से क्रॉस कर दिया था फ्राइडे को ही, और ये अब यहां पे ऊपर की तरफ ही जाने के लिए अग्रसर है। और अगर ये दो से तीन दिन यानी कि अगले हफ्ते जो कमिंग हमारा ट्रेडिंग सेशन का वीक रहेगा, उस, उस हफ्ते में अगर ये 200 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ही बने रहने में कामयाब होता है, तो मैं यहां समझता हूं कि ये अपने 52 वीक्स के जो इसका हाई था पुराना, उसके ऊपर यहां पर आपको फ्लोट होता हुआ नजर आएगा, उसको ब्रेक करता हुआ नजर आ सकता है। देखिए मैं आपको बता दूं तेरह सौ पांच रुपए के आसपास इसका 52 वीक हाई है, और अभी जिस हिसाब से यहां पर इन्होंने रिजल्ट पेश करे हैं, मुझे ऐसा लगता है डेफिनेटली अपने 52 वीक हाई को यहां पर काटता हुआ आपको नजर आ जाएगा। तो इसके अंदर एक बिल्कुल बाय कॉल बनती है अभी के लिए भी और आने वाले फ्यूचर टर्म्स के लिए भी। मुझे ऐसा लगता है कि जो भी नेगेटिविटी थी इसके अंदर वो सारी वाइप आउट हो चुकी है। बैंकिंग अब संभलने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है, जहां पर इनको फंडिंग लेने की जरूरत है वहां ये लोग फंडिंग भी ले रहे हैं, और इनके जो, अ, सब्सक्राइबर बेस है, इनके जो अकाउंट होल्डर्स हैं, उनकी भी संख्या इन्होंने उस तीन महीने के अंदर काफी इंक्रीज करी है। कासा रेशियो की मैं बात बताऊंगा, 26% इनका कासा रेशियो बढ़ गया है। तो देखिए उसी दौरान जब सारी प्रॉब्लम थी, लेकिन bank ने एक स्टेबल ग्रोथ करके दिखाई है। ये बेसिकली दर्शाता है कि bank का जो बेस है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है और आने वाले टाइम में bank को कुछ खास दिक्कत का सामना शायद ना करना पड़े। तो मैं ये समझता हूं, देखिए अगर यहां पर हम लोग ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव की बात करें तो अभी जो ये स्टॉक है इसने यहां पर लगभग ग्यारह सौ रुपए के आसपास क्लोजिंग दी है। तो देखिए सारे इस चीजों को देखते हुए मैं इसके अंदर आपको एक बाय कॉल देता हूं ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से, और इसका जो टारगेट रह सकता है वो रहेगा ग्यारह सौ तैंतीस रुपए का। ग्यारह सौ तैंतीस रुपए के टारगेट के लिए आप इसको बिल्कुल एक बाय, अ, कर सकते हैं और स्टॉप लॉस इसका लगाएं एक हजार पिचासी पर। जी हाँ, एक हजार पिचासी पर इसका लगाएं आप स्टॉप लॉस, और आप इसको ग्यारह सौ तैंतीस रुपए के लिए लगभग तीन परसेंट के लिए आप इसके अंदर ट्रेडिंग कॉल इसके अंदर एक ले सकते हैं। और अगर मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करूं, जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहां पर काफी अच्छा एक मूव इसने ऑलरेडी दे दिया है और आने वाले टाइम के अंदर ये अभी और ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। लेकिन देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूं कि अभी जुलाई के, अ, अट्ठारह तारीख आज है, जुलाई के एंड में या फिर अगस्त के फर्स्ट वीक में आप एक करेक्शन आता हुआ भी देख सकते हैं मार्केट के अंदर। देखिए, बैंक्स के पास में एक ऑप्शन होता है प्रोविजनिंग का, जिसको अपने प्रॉफिट में से कुछ अमाउंट निकाल के वो अनबैलेंस सिचुएशंस को बैलेंस कर सकता है। यहां पर वही होता हुआ दिखाई दिया है। हर bank ने प्रोविजनिंग बढ़ाई और जिसकी वजह से आपको प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर कोई खास इंपैक्ट आता हुआ नहीं नजर आ रहा है। लेकिन देखिए, जो कंपनीज हैं हमारी, खासकर मिड मिड कैप कंपनीज और स्मॉल कैप कंपनीज हैं, उनके रिजल्ट जैसे जैसे पोस्ट होते जाएंगे असली इंपैक्ट उनके ऊपर पता चलेगा। क्योंकि देखिए, उन्होंने जो पैन लेवल इंडिया पे अपने आप को एक्सपेंड कर रखा है, वो बेसिकली उन्होंने कर रखा है कैपिटल रेज करके बैंक्स के थ्रू और अलग अलग जरियों से। तो वहां पर उनका अगर बिजनेस ठप रहा था पिछले तीन महीनों में या दो महीनों में, तो असली इंपैक्ट जो आएगा उस सेक्टर पे आता हुआ दिखाई देगा और वही चीज आगे हमें ये चीज बताएगी कि आने वाला टाइम बेसिकली कैसा रह सकता है। तो एसएमईज जो है हमारी, उनकी ग्रोथ कैसी रहती है वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है आगे वाले क्वार्टर्स के लिए। तो मैं ये चीज कहना चाहूंगा, मुझे ऐसा लगता है कि शायद जुलाई मंथ के एंड में या फिर अगस्त के अंदर फर्स्ट वीक के आसपास शायद एक करेक्शन आपको देखने को मिल जाए। उस करेक्शन के अंदर अगर आप इसको पकड़ते हैं, अगर इसको आप एक पोर्टफोलियो में एक्यूमुलेट करते हैं, तो शायद वो लेवल्स कहीं ज्यादा अट्रैक्टिव होंगे इन लेवल से। तो मैं लॉन्ग टर्म के लिए आपको ये चीज कहूंगा कि अभी इसके अंदर मूव ना बनाए, क्योंकि अभी ये बहुत एक्साइटेड मोड में है और यहां से ये अभी ऊपर का ही एक रुख बनाएगा। तो आप उस करेक्शन का वेट करें और करेक्शन आने दें, और नीचे के लेवल जब भी इसके अंदर आते हैं तो आप छोटी छोटी क्वांटिटीज इसके अंदर एक्यूमुलेट करके अपने पोर्टफोलियो में इसके लिए एक जगह बना सकते हैं। आने वाले टाइम में दो क्वार्टर्स तीन क्वार्टर्स के बाद में बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देता हुआ नजर आएगा। इनफैक्ट नए 52 वीक हाई लगाने की भी क्षमता HDFC bank रखता है। तो देखिए, ये मेरा पर्सपेक्टिव था पूरा ट्रेडिंग कॉल के लिए और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। सारी चीजें मैंने आपको बताई Q1 results के साथ में इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर दी गई इन्फॉर्मेशन आपको कैसे लगी प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।